दोस्तों मेरे पास एक सवाल आये था कि डॉक्सव 30-200 पोटैंसी के मेडिसिन का डिरेशन टाइम होता है जैसे नक्सोमिका का साथ दिन, अमीरा ग्रेशिया का 40 दिन काश्टिकम का पचास दिन तो मदर टींचर का भी duration time होता है क्या और duration time होता क्या है आज हम इसी के बारे में आज से चर्चा करेंगे दोस्तो मेरा नाम है डॉक्टर केके पांडे में आप लोगों के सवालों के समयधान करता हूँ, टीटमेंट भी करता हूँ, और आप लोगों, तवाम हमपैथि से समंदे जानकारिया भी देने की कोशिश करता हूँ, जो मुझे पता हैं, तो दोस्तों, आज मैं इसके बारे मैं आप سے बात करेंगे, basically पहले इसको हम समझ देते हैं कि time period किसी भी medicine का क्या होता है time duration क्या होता है duration of time किसी भी medicine का मतलब यह होता है कि कोई medicine कितने दिन तक काम कर रही है जैसे कोई भी medicine आपने लिया वो medicine जाने के बाद हमारे सरी में वो कितने दिन तक उसका work हमारे सरी में रहता है जो कि एकूट मेडिसिन का मरतब कुछ समय तक उसका असर रहता है ão कुछ का होता है जिनम का लंबें महीनों तक यसका असर बना रह तो चिंद काम करती हैं अंतन लिए मिरं करका काम कि Deck variates Boris कोई ऐसी मेडिशन नहीं ली जो इसका एंटिडोट करती हो तो उसका असर रहता है अब चुकि आज कल का जो खानपान हमारा है वह इस तरह कहो गया है कि जिसमें हम कुछ ने कुछ ऐसी चीज़े खाई देते हैं जिससे दवाएं एंटिडोट हो जाती है यही कारण होता है कि करने के आशकता पड़ती है जो पहले के समय में दवाएं यूज करने का तरीका बताया जाता था है कि आपने दवा के साथ साथ में कच्छा लैसन कच्छा प्याज हींग खटाई ऐसी चीज़े आपने इस्तमाल नहीं करनी है कॉफी तो इसका कारण क्या होता था था इसका क कभी कभी समाप्ट भी हो जाता है तो ऐसी कंडिशन हमको क्या करते रहना चाहिए कि हमको या तो हम इन सारी चीज़ों का कम से कम से बन करें और यही कारण होता है कि आज कल के डॉक्टर होमोपैथिक मेडिसिंस को रिपीट करते हैं ठीक है सुबह दुपर शाम सुबह साम इवेर ऐसी मेडिसिंस जिनका असर काफी लंबे समत होता है बावजुद उसको रिपीट करते हैं जबकि सही तरीका यह नहीं है सही तरीका यह कि आपने उसकी एक खुराग भी दे वही है तो उसका असर होगा उतने दिन तक उसका असर रहता है और फ्रिक्वेंटी यूज की सिम्टम्स होते हैं वो तुरंद के आयोए होते हैं जल्दी के आयोए होते हैं तो उसको दूर करने के लिए रिपीटीशन आवस्थ होता है तो जब आप रिपीट करते हैं जल्दी जल्दी तो उसका सिम्टम्स बाड़ी के अंदर में जल्दी से आने शुरू हो जाते है ताकि वो विमारी जल्दी से सही हो जाए इसलिए acute case में repetition जल्दी यली किया जाता है सब acute में थोड़ा सा अंतराल के बाद में और chronic case में अगर सही medicine है तो उसका एक लंबे अंतराल तक weight भी किया जाता है ये proper तरीका होता है Dr.Heneman साब के समय में ये चीज़े चलती थी तो ये चीज़ समझ में आपको आ गई होगी कि किसी भी medicine का time duration क्या होता है time duration फिर से बता दे रहूं है इसका मतलब ये होता है कि उस medicine इतने दिन तक काम करती है body में जाने के बाद में अगर आपने उसको disturb नहीं किया तो यह condition लगाना जरूरी है कि आपने उसको disturb नहीं करना तो उतने दिन तक काम करती रहेगी आपने का डिस्टरब किया तो फिर वो डिस्टरब हो जाएगी पहली चीजिए अब हम बात करते हैं कि अलग-अलग सिच्वेशन में यह अलग-अलग हम पोटेंसी की बात करें 30-200 जैसे इसका डिूरेशन होता है तो क्वेशन यह था कि क्या मदर टिंचर भी उतरे दिन तक करती है जी हां अगर पोटेंसी सही है तो मतर टिंचर भी रिया दवा सही है तो मतर निचर भी उतरे दिन तर गाम करेंगी इसी के ध्यान देन गिए अथे इसका अश रहता है अलग-ठान यूज किया जाता है अगर आप कोई भी ऐसम है तो Por a This has तोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि क्या है एक बार में कन्क्लूजन्स का कर देता हूँ किसी भी medicine को यूज़ के हमारे body में जाने के बाद में कितने दिन तक उसका असर सरी पर रहता है ये उसको बोलते है duration of time और अगर आपने उसको disturb नहीं किया तो उतने दिन तक उसका असर रहता है दूसरी बात ये है कि इसके साथ साथ में इसका अगर 30 potency, 200, 1 या mother tincture किसी भी form में है चुकिए medicine वो है तो उसका असर रहेगा उतने दिन तक ठीक है तो उमीद करता हूँ कि ये जानकारी से आपको फायदा जरू मिलेगा repetition से दोस्तों बचिए जब हम repetition करते हैं तो इसके कुछ नुकसान भी होते हैं हमेशे ध्यान रखेगा जब हम repetition करते हैं किसी medicine का तो उसका नुकसान ये होता है कि अगर medicine सही है, well selected है तो वो aggravate कर जाती है ऐसे बहुत सारे patient को मैंने देखा हुआ है कि अगर medicine मैंने सही दी और उनके aggravation होने शुरू हुए बॉडी के अंदर में जो symptoms अंदर दबे हुए होते हैं वो बॉडी उनको बाहर कर देती है तो आपने क्या किया कि आपने बॉडी को इतना जादे energy दे दी तो बॉडी क्या करेगी कि वो सारी जितने गंदगी होती है उसको बाहर करती है वही हमको aggravation के रूप में दिखता है अलग-अलग symptom के रूप में दिखता है ठीक है इस topic पे और वीडियो में बनाऊंगा जिसमें अच्छे सा आपको समझाओंगा तो आज का टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा फिर मिलता हूं एक और वीडियो में तब तक अपना ख्याल लग किएगा जैहिन जै भारत दोस्तों कि अपना ख्याल लग कि अवा लगा ख्याल